जैसा आपको पहले बताया कि ये जो चंद्र ग्रहन है ये मीन राशी में है तो वहां से अगले पंद्रा दिन से एक महीने तक इस ग्रहन का प्रभाव आपके जीवन के ऊपर पड़ेगा किस राशी पर ग्रहन के क्या परिडाम होंगे आईए जानते हैं अगर मेश राशी की बात करें तो पारिवारिक समस्याओं की इस्थिती आपके लिए बन सकती है इस समय आकस्मिक दुरगटनाओं से बचाव करें आपके लिए जरूरी है पारिवारिक समस्या और चोड़ चपेट की इस्थिती दिख रही है व्रिशब राशी स्वास्त की समस्याएं आपकी दूर होंगी आर्थिक स्थिती और करियर के मामले में आपके सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है अच्छा है ग्रहन का प्रभाव आपके लिए मिथुन राशी जीवन की बड़ी समस्याएं हल होंगी और काम में अगर कोई रुकावट चली आ रही थी तो वो रुकावट दूर होगी यानि ग्रहन का प्रभाव आपके लिए बेहतर है करक राशी स्वास्थ का अपने बहुत ध्यान रखे चोट चपेट और दुरघटनाओं से इस समय बचाव करना आपके लिए जरूरी रहेगा सेहत को लेके लापरवाही मत करियेगा सिंगराशी ग्रहन की वज़ा से आखों में समस्या हो सकती है और इस समय दुरघटना से आपको बचना चाहिए आकस्मिक धन के खर्चे या धन हानी से अगर आप बचे तो आपके लिए बेहतर होगा कन्याराशी आपके करियर में बड़ी मुश्किले आ सकती है वैवाहिक मामले आपके इस समय बिगर सकते हैं ग्रहन के परिडाम आपके करियर और आपके पारिवारिक जीवन के लिए बहुत अच्छे नहीं है तो मेश से लेकर कन्या तक राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा आपने जान लिया अब जानते हैं तुला से लेके मीन राशी के लोगों पर चंद्रग्रहन का क्या प्रभाव पड़ेगा देखिए तुला की अगर बात करें तो आपके जीवन की रुकावटें दूर होंगी करियर में आपको विशेश सफलता प्राप्त होगी व्रिश्चिक राशी स्वास्त की समस्या हो सकती है ग्रहन की वज़े से और आपके करियर में अचानक संकट आ सकता है धनूराशी ग्रहन की वज़े से मानसिक समस्या हो सकती है और बेवज़ा की दुरघटना के शिकार हो सकते हैं बेवज़ा अपयश मिल सकता है सतर्क रहें मकर राशी ग्रहन की वज़े से करियर में बड़ा और लाभकारी परिवर्तन हो सकता है और आपके काम की तमाम रुकावटें दूर हो सकती है कुम्भ राशी, ग्रहन की वज़ा से सेहत बिगर सकती है स्वास्ते का ध्यान रखें और करियर के निर्डेयों में इस समय सावधानी बनाए रखियेगा मीन राशी, सुचंद्र ग्रहन की वज़ा से वैवाहिक जीवन और रिष्टों में दिक्कत आ सकती है ध्यान रखें और दुर घटनाओं से इस समय सावधान रहें